Hello friends, Durga Art Shala में आपका स्वागत है। फ्रेंड्स, हमारा पिछली वीडियो में लेफ्ट साइड का पीस बन चुका था, अब हम अपना ये राइट साइड का पीस बनाएंगे। ये देखिए फ्रेंड्स, अब हम अपना राइट साइड का पीस बनाएंगे, फ्रंट साइड का। तो इसमें भी मैंने 38 फंदे डाले हैं। तो फ्रेंड्स, फंदे डालने के बाद अब हम इसमें अपना बॉर्डर बनाएंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, बॉर्डर के लिए हम पहला फंदा अपना सीधा बनाएंगे, धागा आगे करेंगे, एक फंदा उल्टा, धागा पीछे, एक फंदा सीधा, धागा आगे, एक फंदा उल्टा, धागा पीछे, एक फंदा सीधा, धागा आगे, एक फंदा उल्टा, धागा पीछे, एक फंदा सीधा। तो इसी तरीके से फ्रेंड्स एक फंदा सीधा एक फंदा उल्टा बनाते हुए हम अपनी ये पूरी सिलाई निकाल लेंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, ये सिलाई बनाते हुए हम लास्ट में आए हैं। मैंने ये उल्टा फंदा बनाया, धागे पीछे करेंगे, एक फंदा सीधा बनाएंगे, धागा आगे, लास्ट का फंदा हमारा उल्टा बनेगा, तो इसे हम उल्टा बुन लेंगे। तो ये बुनने के बाद फ्रेंड्स ये सिलाई हमारी बन चुकी है। अब हम इसकी उल्टी साइड है। तो देखिए फ्रेंड्स, अब हम उल्टी साइड है। लास्ट का फंदा इधर से हमने ये उल्टा बनाया था और इधर से हमें ये सीधा दिखाई दे रहा है, ये देखिए इस तरीके से। तो इस फंदे को हम इधर से उल्टा बुन देंगे। हमें इधर से सीधा दिखाई दे रहा है, उल्टा बुनेंगे। जो फंदा हमें उल्टा दिखाई दे रहा है, ये हमें उल्टा दिखाई दे रहा है, उल्टे फंदे पर सीधा बुनेंगे। सीधे पर उल्टा, उल्टे पर सीधा, सीधे पर उल्टा, उल्टे पर सीधा। तो इसी तरीके से फ्रेंड्स बुनते हुए ये सिलाई भी हम अपनी कंप्लीट कर लेंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, ये अपनी दूसरी तरफ की सिलाई बनाते हुए हम लास्ट में आए। ये फंदा मैंने सीधा बनाया है, धागा आगे करेंगे, ये फंदा हमें सीधा दिखाई दे रहा है, इस पर हम उल्टा बना देंगे। लास्ट का फंदा उल्टा दिखाई दे रहा है तो इस पर सीधा बना देंगे। तो इसी तरीके से ये सिलाई भी हमने निकाल ली है। अब हम इसकी सीधी तरफ है। तो देखिए फ्रेंड्स, अब सीधी साइड है। सीधी साइड से हम जैसे हमने अपनी पहली सिलाई निकाली थी वैसे ही निकालेंगे। उल्टा फंदा है ये, इस पर हम सीधा बनाएंगे, धागा आगे, ये सीधा फंदा है, इस पर उल्टा, बिल्कुल पहली सिलाई के जैसे ही बनेगा, सीधे पर उल्टा, उल्टे पर सीधा। तो देखिए ये सिलाई भी हम इसी तरह से बना लेंगे और इसके बाद उल्टी सिलाई अपनी दूसरी सिलाई के जैसे बनाएंगे। पहली और दूसरी सिलाई को रिपीट करते हुए फ्रेंड्स हम अपना ये बॉर्डर बना लेंगे। बॉर्डर में हम 10 सिलाइयाँ निकाल लेंगे, तो ये बॉर्डर बना लेते हैं।
ये देखिए फ्रेंड्स, हमने अपना बॉर्डर बना लिया है। बॉर्डर में हमने दस सिलाइयाँ निकाली है। राइट साइड का हमारा ये पीस है। तो फ्रेंड्स, हमारा बॉर्डर बन चुका है। अब हम इसमें अपना पैटर्न बनाएंगे। तो फ्रेंड्स, हम सीधी साइड हैं, सीधी साइड से पूरी सिलाई हम अपनी सीधी बुनते हुए कंप्लीट करेंगे। पैटर्न की हमारी ये पहली सिलाई है, फर्स्ट सिलाई है हमारी। तो इसे हम पूरा इस तरीके से सीधा सीधा बुनते हुए निकाल लेंगे। ये सिलाई हमने पूरी सीधी निकाल ली है। अब हम इसकी उल्टी तरफ हैं। तो फ्रेंड्स, अब हम इसकी उल्टी साइड है, उल्टी साइड से भी पूरी सिलाई हम अपनी सीधी बनाते हुए कंप्लीट करेंगे। तो इस तरीके से ये सिलाई भी हम अपनी पूरी सीधी सीधी निकाल लेंगे। तो फ्रेंड्स, हमने अपनी ये पूरी सिलाई सीधी निकाल ली है। अब हम इसकी सीधी तरफ हैं। तो फ्रेंड्स, हम सीधी साइड है, सीधी साइड से फिर से हम अपनी ऐसे ही सीधी सिलाई बनाएंगे। तो इसी तरीके से दोनों साइड से हम सीधी सीधी सिलाई बनाते हुए अपनी यहाँ पर छः सिलाइयाँ निकालेंगे। दो हमने निकाल दिया, चार सिलाइयाँ और हम अपनी इसी तरीके से सीधी सीधी निकाल लेते हैं। तो ये देखिए फ्रेंड्स, हमने अपनी यहाँ पर छः सिलाइयाँ सीधी सीधी बना ली हैं। तीन रो हमारी यहाँ पर ये बन गई है। तो अब हम इसकी सीधी साइड है। तो फ्रेंड्स, हम सीधी साइड है, सीधी साइड से हमारी ये सातवीं सिलाई भी बिल्कुल सीधी ही बनेगी। तो देखिए इस तरीके से पूरी सिलाई को हम सीधा सीधा बनाते हुए कंप्लीट करेंगे। ये सिलाई हमने पूरी सीधी बना ली है। अब हम इसकी उल्टी साइड है। तो देखिए फ्रेंड्स, अब हम इसकी उल्टी साइड है। उल्टी साइड से हमारी ये आठवीं सिलाई है। आठवीं सिलाई में अब हम अपना ये पैटर्न डालेंगे। तो मेरे इसमें थर्टी एट फंदे मैंने इसमें ये डाले हैं, थर्टी एट। अब सबसे पहले मैं इसमें से दस फंदे राइट साइड का हमारा ये पीस है, तो इस तरीके से हमारा ये पीस आएगा। ये हमारा फ्रंट का पीस होगा यहाँ पर, जो हम, जिस पर हमारे बटन लगेंगे वो हमारे इधर की साइड होएगा। तो ये अब हम इसमें सबसे पहले दस फंदे अपने सीधे बुनेंगे।
दो, तीन, चार, पाँच, छ, सात, आठ, नौ और एक ये दस। दस फंदे हमने सीधे बुने। अब इससे आगे हम पांच फंदे अपने उल्टे बुनेंगे, धागा आगे करेंगे, एक, दो, तीन, चार और एक ये पाँच। पांच फंदे हमने उल्टे बुने, धागा पीछे करेंगे। आगे हमारे ट्वेंटी थ्री फंदे बचे हैं, ट्वेंटी थ्री फंदों को हम सीधा ही बुन देंगे। देखिए इस तरीके से आगे की पूरी सिलाई हम अपनी सीधी बुनते हुए कंप्लीट करेंगे। तो फ्रेंड्स हमने अपने आगे के ट्वेंटी थ्री फंदे बुनते हुए ये सिलाई कंप्लीट कर ली है। अब हम इसकी सीधी साइड है। तो फ्रेंड्स अब हम सीधी साइड है, सीधी साइड से जैसे हमने अपनी सातवीं सिलाई निकाली है उसी तरीके से पूरी सिलाई सीधी बुनते हुए निकाल देंगे। तो देखिए इस तरीके से पूरी सिलाई हमारी सीधी निकलेगी। और उल्टी साइड से जैसे हमने अपनी आठवीं सिलाई निकाली है, दस सीधे पांच उल्टे तेईस फंदे सीधे, तो इसी तरीके से बुनते हुए हम अपनी नौवीं, दसवीं, ग्यारहवीं, बारहवीं, तेरहवीं और चौदहवीं, चौदह सिलाई तक हम अपना ये पैटर्न ऐसे ही रिपीट करते हुए बना लेते हैं। तो ये देखिए फ्रेंड्स हमने अपना पैटर्न रिपीट करते हुए आगे अपनी ये पूरी सिलाइयाँ बना ली हैं। यहाँ से लेकर यहाँ तक की मेरी चौदह सिलाइयाँ इसमें निकली हैं। तो अब हम इसकी सीधी साइड हैं। तो फ्रेंड्स अब हम इसकी सीधी साइड है, सीधी साइड से फिर से हम जैसे हमने अपनी फर्स्ट सिलाई यहाँ पर निकाली थी वैसे ही निकालेंगे, पूरी सिलाई सीधी सीधी बनाएंगे। तो फ्रेंड्स ये पैटर्न हम अपना ऐसे ही रिपीट करते हुए जाएंगे, जैसे हमने अपनी ये चौदह सिलाइयाँ निकाली हैं ऐसे ही ऊपर अपनी चौदह चौदह सिलाइयाँ बनाते हुए ये पैटर्न हम अपना बनाएंगे और इस पीस की लंबाई बना लेंगे। फर्स्ट सिलाई से लेकर पहली सिलाई से लेकर फोर्टीन सिलाई तक तो जो हमने पैटर्न डाला है उसी तरीके से बनाते हुए इस पीस की लंबाई हम अपनी बना लेते हैं।
ये देखिए फ्रेंड्स, हमने अपने इस पीस की भी लंबाई पूरी बना ली है। इसमें मैंने जो टोटल अभी तक बनाया है, दस सिलाइयाँ हमने नीचे बॉर्डर की निकाली, उसके बाद सेवेंटी सिक्स सिलाइयाँ हमने अपना ये पैटर्न रिपीट करते हुए डाली है। तो यहाँ तक का ये पैटर्न मेरा बन चुका है। अब हम इसमें सीधी साइड है। तो फ्रेंड्स, यहाँ तक का बनाने के बाद अब हम इसमें अपनी मोढे की कटाई करेंगे। तो ये हमारा राइट साइड का पीस है, तो पहले हम अपनी एक सिलाई ये पूरी सीधी बना लेंगे। तो देखिए इस तरीके से पूरी सिलाई सीधी सीधी निकाल लेंगे हम अपनी। इसके हम मोढे की कटाई हमारी उल्टी सिलाई में होएगी, तो इसलिए हम ये सीधी सिलाई पूरी निकाल लेते हैं। ये सिलाई फ्रेंड्स हमने पूरी सीधी निकाल ली है। अब हम इसकी उल्टी तरफ है। तो देखिए फ्रेंड्स, अब हम उल्टी साइड है, राइट साइड का पीस है हमारा। अब हम इसमें मोढे की कटाई अपनी उल्टी साइड करेंगे। तो जो हमारे ये दस फंदे हैं, इधर की साइड से हमारी मोढे की कटाई होगी, ये हमारे गले की साइड का है, जहाँ हमारे ट्वेंटी थ्री फंदे सीधे हैं। तो सबसे पहले हम यहाँ पर देखिए पहला फंदा अपना इस तरीके से उतार लेंगे उल्टा, एक फंदा और उल्टा बुनेंगे और पहला फंदा इसके ऊपर से उतार देंगे। एक, दो, तीन और एक ये चार, चार फंदे हमने अपने यहाँ पर बंद किए हैं। अब इससे आगे की सिलाई हमारी पैटर्न के अनुसार निकाल लेंगे। पहले हमारे इधर अब ये छः फंदे, सॉरी सीधे निकलेंगे हमारे फंदे। ये कटाई करने के बाद धागा पीछे करेंगे। अब हम अपने ये फंदे सीधे बनाएंगे। तो इधर अब हमारे दस फंदों में से चार फंदे बंद करने के बाद छः फंदे यहाँ पर सीधे बचे हैं। धागा आगे करेंगे। अब हमारी ये वाली डिब्बी स्टार्ट होएगी, तो हम अपने पांच फंदे उल्टे बनाएंगे। एक, दो, तीन, चार, पाँच। पांच फंदे उल्टे बनाए, धागा पीछे, आगे के फंदे हम अपने सारे सीधे बनाते हुए ये सिलाई कंप्लीट करेंगे। ये सिलाई हमने बना ली है। अब हम इसकी सीधी तरफ है।
तो फ्रेंड्स अब हम सीधी साइड है, सीधी साइड से अब हमारी ये सिलाई पूरी सीधी बनेगी। तो ये सिलाई हम अपनी पूरी सीधी बुनते हुए निकाल लेते हैं। ये सिलाई हमने पूरी अपनी सीधी निकाल ली है। अब हम इसकी उल्टी तरफ है। तो फ्रेंड्स अब हम उल्टी तरफ है। उल्टी तरफ से पहले अपने छः फंदे सीधे बुनेंगे। एक, दो, तीन, चार, पाँच और एक ये छः। छः फंदे सीधे बुने, धागा आगे, पांच फंदे हमारे ये उल्टे बनेंगे। एक, दो, तीन, चार और एक ये पाँच। धागा पीछे, आगे के फंदे हमारे सारे सीधे बनेंगे। तो हम ये सिलाई भी निकाल लेते हैं। ये सिलाई हमने निकाल ली है। अब हम इसकी सीधी साइड। तो फ्रेंड्स अब हम सीधी साइड है। सीधी साइड से अब हम जैसे हमने अपनी तीसरी सिलाई निकाली है वैसे ही बनाएंगे। उल्टी साइड से जैसे हमने अपनी चौथी सिलाई निकाली है वैसे ही बनाएंगे। तो इसी तरीके से बनाते हुए हम अपनी पांचवी, छठवीं, सातवीं और आठवीं यानी कि चार सिलाइयाँ और हम अपनी यहाँ पर निकाल लेते हैं। तो फ्रेंड्स हमने अपना ये पैटर्न यहाँ तक का बना लिया है। पांचवीं, छठी, सातवीं, आठवीं सिलाई हमने निकाल ली है। अब हम इसकी सीधी साइड है। तो देखिए फ्रेंड्स अब हम इसकी सीधी साइड है। तो अब हम अपनी यहाँ से गले की गटाई करेंगे। राइट साइड का पीस है हमारा, सीधी साइड से हमारी गटाई होएगी। तो यहाँ पर अब हम अपने सत्रह फंदे बंद करेंगे। तो पहला फंदा हम अपना उतार लेंगे, दूसरा फंदा सीधा बुनेंगे, पहला फंदा इसके ऊपर से उतारेंगे। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छ, सात, आठ, नौ, दस, ग्यारह, बारह, तेरह, चौदह, पंद्रह, सोलह और एक ये सत्रह। सत्रह फंदे हमने अपने बंद कर दिए हैं। अब इधर देखिए मेरे ये छः फंदे इधर बचे हैं सीधे, पांच फंदे ये वाले बचे हैं और छः ही फंदे मेरे इधर बचे हैं। तो टोटल यहाँ पर मेरे सत्रह फंदे अब बचे हैं। तो अब ये सिलाई हम अपनी पूरी आगे की सीधी बुनते हुए कंप्लीट करेंगे। ये सिलाई हमारी सीधी सीधी बनेगी पूरी। तो इसे हम सीधा सीधा बुनते हुए निकाल लेते हैं। ये सिलाई हमने अपनी निकाल ली है। अब हम इसकी उल्टी तरफ है।
अब हम इसकी उल्टी साइड है, उल्टी साइड से पूरी सिलाई अपनी सीधी बुनते हुए कंप्लीट करेंगे। अब ये वाला पैटर्न बनेगा हमारा, तो सीधा बुनेंगे पूरी सिलाई को ही, हर एक फंदे को ही हम सीधा सीधा बुनते हुए निकाल देंगे। तो ये सिलाई भी फ्रेंड्स हमारी बन चुकी है। अब हम इसकी सीधी साइड है। तो फ्रेंड्स अब हम सीधी साइड है, सीधी साइड से फिर से हम अपनी ये पूरी सिलाई सीधी सीधी बुनते हुए निकाल लेंगे। ये सिलाई हमने सीधी निकाल ली है। अब हम इसकी उल्टी तरफ है। अब हम इसकी उल्टी तरफ है, उल्टी तरफ से फिर से हम अपनी पूरी सिलाई सीधी ही बनाएंगे, पूरी सिलाई सीधी सीधी निकालेंगे। ये सिलाई हमने पूरी सीधी निकाल ली है। अब हम इसकी सीधी तरफ है। तो फ्रेंड्स सीधी तरफ से अब हम फिर दोबारा से अपनी ये सिलाई पूरी सीधी सीधी ही निकाल लेंगे पूरी सिलाई को। ये सिलाई निकालने के बाद अब हम उल्टी साइड हैं। अब हम फिर से दोबारा से उल्टी साइड है और अपनी पूरी सिलाई सीधी सीधी बुनते हुए ये सिलाई भी हम अपनी कंप्लीट कर लेंगे। ये सिलाई निकाल कर फ्रेंड्स अब हम इसकी सीधी साइड है। अब हम सीधी साइड है, सीधी साइड से फिर से हमारी ये सिलाई अब सीधी सीधी निकलेगी। तो इस सिलाई को भी हम सीधा बुनते हुए निकाल लेते हैं। ये सिलाई निकालने के बाद अब हम उल्टी साइड हैं। फ्रेंड्स अब हम उल्टी साइड हैं। उल्टी साइड से पहले हम अपने छः फंदे सीधे बुनेंगे। एक, दो, तीन, चार, पाँच और एक ये छः। धागा आगे करेंगे। अब हमारी ये वाली डिब्बी स्टार्ट होएगी तो पांच फंदे हमारे उल्टे, एक, दो, तीन, चार और एक ये पाँच। धागा पीछे छः फंदे आगे के हमारे ये सीधे ही बनेंगे। तो इन फंदों को हम सीधा बुनते हुए ये सिलाई निकाल ली हमने। अब हम इसकी सीधी तरफ है। तो फ्रेंड्स अब हम सीधी साइड है, सीधी साइड से जैसे हमने अपनी पंद्रहवीं सिलाई निकाली है वैसे ही बनाएंगे और उल्टी साइड से जैसे सोलहवीं सिलाई निकाली है वैसे ही बनाएंगे। तो ऐसे ही बनाते हुए हम अपनी सत्रहवीं, अठारहवीं, उन्नीसवीं, बीसवीं, इक्कीसवीं और बाईसवीं, बाईसवीं सिलाई तक फ्रेंड्स हम अपना ये पैटर्न रिपीट करते हुए बना लेते हैं। सीधी साइड से सीधी, उल्टी साइड से छः फंदे सीधे, पाँच फंदे उल्टे, छः फंदे सीधे। तो ऐसे ही करते हुए बाईस सिलाई तक हम अपना ये बना लेते हैं।
तो ये देखिए फ्रेंड्स, हमने अपनी सत्रहवीं, अठारहवीं, उन्नीसवीं, बीसवीं, इक्कीसवीं और बाईसवीं भी सिलाई अपनी निकाल ली है। अब हम इसकी सीधी तरफ है। तो फ्रेंड्स, अब हम सीधी तरफ हैं। सीधी तरफ से अब हमारी ये सिलाई पूरी सीधी सीधी बनते हुए कंप्लीट होएगी। तो इस सिलाई को हम अपना पूरा सीधा बना लेते हैं। ये सिलाई हमने सीधी निकाल ली है। अब हम इसकी उल्टी तरफ है। तो फ्रेंड्स, उल्टी तरफ से भी पूरी सिलाई हमारी सीधी ही बनेगी। अब ये तो इस सिलाई को हम पूरा सीधा बुन लेंगे। जो बीच के फंदे हैं उन्हें भी सीधा ही बुनेंगे। तो देखिए इस तरीके से पूरी सिलाई सीधी सीधी ही बनाएंगे। ये सिलाई हमने बना लिया है। अब हम इसकी सीधी तरफ है। तो फ्रेंड्स, अब हम सीधी साइड हैं। सीधी साइड से भी हमारी ये सिलाई पूरी सीधी ही बनेगी इस तरीके से। तो जैसे हमने अपनी ग्यारह सिलाई से लेकर चौबीस सिलाई तक बनाई है, तो इसी तरह से रिपीट करते हुए फ्रेंड्स हम अपनी ये मोढे की लंबाई बना लेंगे। ये देखिए फ्रेंड्स, हमने अपने मोढे की लंबाई पूरी कर ली है। ये हमारा पीस बनकर बिल्कुल तैयार है। राइट साइड का पीस है हमारा ये। तो इसमें भी हमने जो बनाया है, दस सिलाइयाँ अपनी बॉर्डर की निकाली, उसके बाद सेवेंटी सिक्स सिलाइयों में हमने लंबाई बनाई है। दो सिलाइयों में हमने ये मोढे की कटाई की, छः सिलाइयाँ हमने ऊपर ये प्लेन निकाल लिया पैटर्न के अनुसार, दो सिलाइयों में हमने गले की कटाई की, थर्टी टू सिलाइयाँ हमने ऊपर निकाल ली है। तो इतनी सिलाइयाँ निकालने के बाद हमारा ये पीस बनकर भी तैयार है। ये देखिए फ्रेंड्स, हमारे तीनों पीस बनकर तैयार है। अब हम इसमें अपनी मोढे की ज्वाइनिंग करेंगे। तो उसके लिए देखिए जो हमारे बैक पीस है इसको हम ऐसे सीधा रखेंगे और इन वाले पीस को हम इस तरीके से, जो हमारा गले वाला पीस है ये हमारे बीच में आना चाहिए, मोढे वाला साइड में। तो इस तरीके से हमारे ये पीस रखे जाएंगे, सीधे पर सीधा ही रखेंगे। तो अब हम इसको ज्वाइन करने के लिए हम अपने सिलाई के फंदे पहले पलट लेंगे। तो देखिए इस तरीके से ये सिलाई के फंदे हम अपने बिना बुने ही इस सिलाई में उतार लेते हैं।
तो देखिए फ्रेंड्स, हमने फंदे पलट लिए हैं। अब इन दो पीस को हम ऐसे पकड़ेंगे। ये देखिए हमारा यहाँ से ये मोढा है और गला हमारा बीच की साइड है। देखिए यहाँ से हमारा ये गला है और ये हमारे मोढे हैं। तो दोनों पीस में से हम अपना एक एक फंदा लेंगे, एक फंदा आगे वाले पीस में से, एक फंदा पीछे वाले पीस में से, और दो फंदों का यहाँ पर हम एक कर देंगे। फिर से हम दोनों सिलाई में से एक एक फंदा लेंगे, दो फंदों का एक किया, पहला फंदा इसके ऊपर से उतार देंगे। फिर से हम दो फंदे लेंगे, दो फंदों का एक, और पहला फंदा इसके ऊपर से उतार देंगे। तो इसी तरीके से हम अपने ये फंदे यहाँ पर ज्वाइनिंग करेंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, ये हमने अपना इधर से ये मोढा ज्वाइन कर लिया है। अब हमारा इधर की साइड धागा है, ये फ्रंट पीस के साथ जो धागा था, तो इसे हम यहाँ पर पक्का करेंगे। तो पहले हम अपने इस धागे को काट देंगे यहाँ से। तो हमने ये धागा काट दिया है। अब हम इस धागे को देखिए, जो हमारा ये बुनाई वाला धागा है जिससे हमने मोगे मोढे ये ज्वाइन किए हैं, उसके साथ हम इस धागे को अपने ज्वाइन करके यहाँ पर पक्का कर देंगे। तो देखिए इस तरीके से, तो यहाँ पर हम अपने इस धागे को पक्का करेंगे। तो हमने ये धागा यहाँ पर पक्का कर दिया है। अब जो हमारा धागा बचा है ये, इसको हम सुई की सहायता से अंदर की साइड बाद में इसको पक्का करेंगे। ऐसे हम जब सिलाई करेंगे तो धागे को अंदर की साइड कर देंगे। तो फ्रेंड्स, अब हमारा ये बैक पीस है, इधर की साइड का मोढा हमने ज्वाइन करना है। पहले हमने बैक पीस में इधर के सत्रह फंदे छोड़कर पीछे के जितने भी हमारे फंदे हैं सब फंदों को हम बंद कर देंगे। इसी तरीके से बुनते हुए एक एक फंदा बुनेंगे। तो देखिए एक फंदा सीधा बुना और ये फंदा हम इसके ऊपर से उतार देंगे। एक फंदा और सीधा बुना, ये भी उतार देंगे। तो इसी तरीके से हम अपने बैक साइड के फंदे बंद करेंगे। सेवनटीन फंदे इधर के छोड़कर बीच के फंदे हम अपने बंद कर लेंगे। ये देखिए फ्रेंड्स, हमने अपने बैक साइड के फंदे बंद कर दिए हैं सारे, एक एक फंदा बुनते हुए। तो अब हम अपना ये दूसरी साइड का जो हमारा फ्रंट पीस है उसको हम इसके साथ ज्वाइन करेंगे बैक पीस के साथ। सत्रह फंदे मेरे आगे की साइड है, सत्रह ही फंदे मैंने पीछे की साइड वाले पीस में रखे हैं। तो इसको भी हम दोनों सिलाई में से एक एक फंदा लेंगे, दो फंदों का एक किया और ये वाला फंदा हम इसके ऊपर से उतार देंगे। फिर से दो फंदों का एक और इसे भी उतार देंगे, दो फंदों का एक और पहला फंदा इसके ऊपर से उतार देंगे। तो इसी तरीके से बनाते हुए फ्रेंड्स ये फंदे भी हम अपने ज्वाइन कर लेंगे। तो ये देखिए फ्रेंड्स, ये मोढा भी हमने ज्वाइन कर लिया। एक फंदा यहाँ पर मेरा बचा है तो हम इस धागे को यहाँ पर कट कर देंगे। तो देखिए हमने ये धागा कट कर दिया है और जो हमारा इधर की साइड वाला ये धागा बचा हुआ है इसे भी हम कट कर देंगे। दोनों धागों को हमने कट कर दिया है। अब इस फंदे के अंदर से दोनों धागे हम निकाल लेंगे। तो देखिए इस तरीके से दोनों धागे हम इस फंदे के अंदर से निकालेंगे और इसे यहाँ पर पक्का कर देंगे। तो ये देखिए हमारा यहाँ का ये धागा भी पक्का हो गया, एक फंदा जो बचा था। अब इस धागे को हम या ऐसे अंदर की साइड पक्का कर देंगे। यहाँ पर सुई में डालते हुए अंदर हम इसको पक्का कर देंगे।
तो ये देखिए फ्रेंड्स, हमारे मोढे ज्वाइन करने के बाद हमारा ये sweater इतना बन चुका है। तो देखिए फ्रेंड्स, अब हमने जो ये अपना पैटर्न डाला है, इसका जो हमने ये प्लेन पीस बनाया है, इस पर हम अपने ये मोती लगाएंगे। इसके बिल्कुल सेंटर में मोती को रखेंगे। नीचे की साइड से हम सुई में धागा लिया हमने, देखिए वाइट कलर का धागा डाला है हमने, वाइट कलर का हमारा मोती है। तो नीचे से हम ऐसे सुई को ऊपर लेकर आएंगे और जो हमारे इस मोती के छेद हैं, देखिए यहाँ से हम इसको अंदर की साइड डाल लेंगे और इसको यहाँ पर ऐसे करते हुए, तो देखिए इस तरीके से हमने इधर से डाला है और हमारी ये सुई इधर की साइड आ गई है। यहाँ से हम सुई को फिर पीछे लेकर जाएंगे नीचे की साइड। तो हमने ये सुई नीचे की है अब अपनी। तो देखिए इस तरीके से दोबारा से हम इसको इधर की साइड से ही सुई को निकाल लेंगे जहाँ से हमने पहली बार निकाली थी, ये हमने निकाल ली। अब हम इसको दोबारा से उसी छेद में से एक बार और डालते हुए इसको देखिए इस तरीके से इसी छेद में से डाला और यहीं से हम इसको नीचे लेकर चले जाएंगे दूसरी साइड के छेद में से। फिर से एक बार और हम ऐसे ही करेंगे, इसको पक्का करेंगे। यहाँ पर नीचे से सुई को लेकर आएंगे छेद के पास ही और इस छेद के अंदर से हमने ऐसी सुई डाली, इधर की साइड निकाली और यहीं से हम इसको नीचे की साइड लेकर जाएंगे। तो देखिए हमारा ये यहाँ पर मोती पक्का हो गया है। अब हम इस धागे को नीचे की साइड पक्का कर देंगे इस तरीके से। यहाँ पर दो तीन बार हम धागे को अपने यहाँ पर पक्का करेंगे और धागे को हम यहाँ से कट कर देंगे। तो हमने ये धागा भी अपना कट कर दिया है। तो देखिए हमारा ये मोती यहाँ पर इस तरीके से लग चुका है। अब ऐसे ही हम अपने मोती यहाँ पर, यहाँ पर जहाँ पर भी हमने पैटर्न बनाया अपना फ्रंट साइड में, बैक साइड में, हर एक में हम अपना ये मोती लगाते हुए इसको कंप्लीट करेंगे। ये देखिए फ्रेंड्स, हमने अपने तीनों पीस पर बैक साइड पे भी और फ्रंट के भी दोनों पीस पर अपने ये मोती पूरे पैटर्न पर लगा लिए हैं। तो अब फ्रेंड्स हम इसकी सिलाई करेंगे। तो पीस को हम इस तरह से करेंगे। तो देखिए ऐसे यहाँ से इसको पकड़ते हुए ये यहाँ से मोढे की कटाई से लेकर नीचे तक इधर की सिलाई करेंगे और उधर की सिलाई करेंगे। ये देखिए फ्रेंड्स, हमने अपने sweater की सिलाई कर दी है दोनों साइड से। बटन भी हमने इसमें अपने लगा लिया, तीन होल करे थे हमने, तीन बटन लगाए हैं। जो हमारे यहाँ पर एक्स्ट्रा धागे थे वे भी हमने इसको पक्का कर दिया है। अब हमारा sweater बनकर तैयार है। Thank you friends.